Hello students, welcome back. आज हम शुरू करेंगे अपना इंग्लिश का नेक्स्ट चैप्टर, जिसमें हम एक फोक टेल पढ़ेंगे, जिसमें ये कहानी बताई गई है कि आखिर समुद्र का पानी जो है वो खारा क्यों है, यानी कि नमकीन क्यों है। तो हम अपना नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं। हमारे चैप्टर का नाम है and the sea become salty, यानी कि और समुद्र खारा बन गया, यानी कि साल्टी मतलब नमकीन बन गया। चैप्टर इन व्यू, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे? The present chapter is a folk tale of Norway. ये कहाँ की फोक टेल है? नॉर्वे की। It is in the form of a play and explains how does the sea become salty. ये आपको जो कहानी है किसकी तरह बताई गई है? एक प्ले की तरह बताई गई है और ये आपको ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए कि आखिर समुद्र का पानी जो है वो सॉल्टी क्यों हो गया। अब इस चैप्टर में हम कौन कौन से कैरेक्टर्स पढ़ेंगे? यहाँ पर स्टोरी टेलर है, रिच ब्रदर है यानी कि अमीर भाई, पुअर ब्रदर यानी कि गरीब भाई, एक ओल्ड बेगर यानी कि एक बूढ़ा भिखारी, पुअर ब्रदर्स वाइफ यानी कि जो गरीब भाई है उसकी पत्नी, फर्स्ट विजिटर, सेकंड विजिटर, ऐसे ही आपके टोटल सिक्स विजिटर्स हैं यहाँ पर। First, second, third, fourth, fifth और सिक्स विजिटर हैं। Sea captain and members of his crew, साथ ही कौन है यहाँ पर? सी कैप्टन और उसके क्रू के मेंबर्स। तो हम स्टोरी शुरू करते हैं। The curtain is down, the story teller strolls to centre of stage from left. He carries a guitar. At center stage, he makes a deep bow to the audience over his guitar, which he holds in place. तो अभी क्या है, अभी जो पर्दे हैं इनकी प्ले शुरू होने वाला है, तो अभी पर्दे जो हैं वो नीचे गिरे हुए हैं, पर्दों ने स्टेज को ढक रखा है। तभी जो स्टोरी टेलर है वो लेफ्ट से स्टेज पर आता है और उसके हाथ में एक गिटार है। वो ऑडियंस के सामने एक बो लेता है, यानी कि अपना सर सामने झुकाता है। Scene one, story teller. There were two brothers as you shall hear, and one was rich and one was poor. The poor one stands at the rich one's door, begging food and nothing more. तो स्टोरी टेलर स्टोरी को नरेट करके शुरू करता है कि स्टोरी में क्या है कि दो भाई यहाँ पर हैं, एक अमीर है और एक गरीब है। जो गरीब भाई है वो अपने अमीर भाई के घर के दरवाजे पर खड़ा है और उससे खाने के लिए मांग रहा है, कुछ चीज खाने के लिए मांग रहा है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। Story teller returns to the left side of the stage and sits cross legged on the floor as the curtain rises. इसके बाद क्या होता है, जो स्टोरी टेलर है वो जाकर left side of the stage बैठ जाता है और तभी पर्दे जो हैं वो ऊपर उठते हैं। प्लेस यहाँ पर कौन सी अभी जगह दिखाई गई है?
A wood with the terrace of the house visible at right of stage. तो यहाँ पर एक टेरेस दिखाया गया है लकड़ी का, जो कि एक घर का टेरेस है, राइट साइड में दिखाया गया है स्टेज के। The rich brother and the poor brother are talking. The rich brother richly dressed stands in front of his house. The poor brother is in rags and stands facing his brother, but in such a way that the audience can see his face, which wears a pleading expression. तो वहाँ पर क्या चीज़ दिख रही है कि जो रिच ब्रदर है उसने बहुत अच्छे से कपड़े पहन रखे हैं और वो अपने घर के सामने खड़ा है और जो उसका गरीब भाई है वो उससे बात कर रहा है। उसका गरीब भाई ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं? काफ़ी पुराने फटे कपड़े पहन रखे हैं और अपने अमीर भाई की तरफ फेस करके वो खड़ा है और उनसे बात कर रहा है, लेकिन इस तरीके से कि ऑडियंस को उनके फेस के एक्सप्रेशंस अच्छे से दिख रहे हैं। रिच ब्रदर यानी कि अमीर भाई, This is the fourth time you have come begging and I say I have had enough. Be gone and don't bother me again. तो जो रिच ब्रदर है वो अपने पुअर ब्रदर से कहता है कि ये चौथी बार है कि तुम मेरे पास ऐसे कुछ मांगने के लिए आया हो और मैं अब बहुत सह चुका, मैंने बहुत देख लिया, अब तुम मुझे परेशान करने मत आओ और यहाँ से चले जाओ। Poor brother, but brother, I beseech you, my wife and I are without a morsel to eat. Help me just this once and I will bother you no more. तो जो पुअर ब्रदर है वो क्या कह रहा है कि मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे पास और मेरी वाइफ के पास कुछ भी खाने के लिए नहीं है, तो आप मेरी इस बार मदद कर दो, मैं आगे से आपको कभी भी डिस्टर्ब नहीं करूँगा। Rich brother hesitates, scowls, then throws up his hands. तो जो अमीर भाई है वो पहले थोड़ा हेजिटेट करता है, फिर गुस्से में अपने हाथ ऊपर करके खड़ा हो जाता है। Very well then, but this is the last time. वो कहता है ठीक है लेकिन ये आखिरी बार है। He enters the house and reappears with two loaves of bread and a slice of roast meat. Here, take this and be gone. He goes quickly back into the house. तो जो अमीर भाई है वो अपने घर में जाता है और फिर वापस जब बाहर आता है तो उसके हाथ में दो ब्रेड के लोव्स होते हैं और एक स्लाइस होता है रोस्टेड मीट का। वो उसे अपने छोटे भाई, अपने पुअर भाई को देता है और कहता है कि ये लो और यहाँ से जाओ। उसके बाद वो फटाफट से अपने घर में वापस चला जाता है।
Poor brother turns from the terrace and walks down the path through the wood. From stage left, an old beggar enters and meets him on the path. तो जो पुअर ब्रदर है वो अपना टेरेस से उतर के वापस वुड्स की तरफ जाने लगता है, जंगल की तरफ से अपने घर की तरफ निकल जाता है। तभी स्टेज के लेफ्ट साइड से एक ओल्ड बैगर जो है वो एंटर करता है और उसे रास्ते में मिलता है। Old beggar, in the name of charity give a poor and starving man a morsel to eat. तो ओल्ड बैगर पुअर ब्रदर से कहता है कि चैरिटी के नाम पर इस गरीब को जो कि बहुत भूखा है इसे कुछ खाने के लिए दे दो। Poor brother, I have just been begging myself and yet I am not so poor that I can't help someone who is worse off than I. At least I have food and you have none. Here, take this. He hands over the two loaves and is about to cut the slice of roast meat in half when the beggar stops him. तो जो पुअर ब्रदर है वो बैगर से कहता है कि मैं खुद अभी भीख मांग रहा था, लेकिन मैं इतना भी गरीब नहीं हूँ कि मैं किसी को, किसी सामने वाले की मदद ना कर पाऊँ जिसकी कंडीशन मुझसे भी खराब है। एटलीस्ट मेरे पास खाना है लेकिन आपके पास कुछ भी नहीं है, तो आप ये लो। तो वो क्या करता है, वो उसके पास जो दो ब्रेड के लोव्स होते हैं वो वो बैगर को दे देता है और साथ ही जो उसके पास रोस्टेड मीट था उसको भी वो हाफ में कट करने लगता है, लेकिन बैगर उसे बीच में ही रोक देता है। Old beggar, oh enough enough, do not cut the meat, keep it for now and your generosity will be rewarded. तो ओल्ड बैगर ने पुअर ब्रदर से कहा कि इतना काफ़ी है, मीट को मत काटो, इसे तुम अभी के लिए अपने पास रखो और आप, तुम्हारी जो ये जेनरोसिटी है ये इसके लिए आपको इनाम दिया जाएगा। Poor brother, and how will that be, surely you are hardly in position to reward me. तो पुअर ब्रदर बोलता है कि लेकिन ऐसा कैसे होगा, आपकी आपकी कोई ऐसी कंडीशन तो नहीं है कि आप मुझे कोई रिवॉर्ड दे पाओ। Old beggar, I will tell you something. He draws close to poor brother as if to share a secret. तो ओल्ड बैगर पुअर ब्रदर से कहता है कि मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ। फिर वो पुअर ब्रदर के पास में जाता है ऐसे कि वो पुअर ब्रदर के साथ कोई सीक्रेट को शेयर कर रहा हो। Not far from here is the entrance of the underground home of the dwarfs. Go there with the meat. They love meat and I happen to know that they have none. So they will want yours, but don't give it to them until they agree to give you in return a little hand mill, which they keep hidden behind the door. When you have it, meet me here and I will tell you how to use it.
तो ओल्ड बैगर पुअर ब्रदर को बताता है कि यहाँ से कुछ ही दूरी पर क्या है, डाफ्ट्स का यानी कि जो बौने होते हैं उनके घर का एक अंडरग्राउंड रास्ता है, तो तुम वहाँ पर मीट लेके जाना और उनको मीट बहुत पसंद है और मुझे अभी पता चला है कि उनके पास खाने के लिए मीट नहीं है, तो वो तुम्हारा मीट तुमसे लेना चाहेंगे, लेकिन उन्हें तब तक मत देना जब तक कि वो तुम्हें अपनी लिटिल हैंड मिल देने के लिए एग्री ना कर जाएं, जो कि वो एक दरवाजे के पीछे छुपा के रखते हैं। और जब तुम्हें वो हैंड मिल मिल जाएगी तो तुम मुझे यहीं मिलना और मैं तुम्हें बताऊंगा कि उसे इस्तेमाल कैसे करते हैं। Poor brother, thank you good man, now tell me how to find the entrance to the dwarfs' home. तो पुअर ब्रदर ने कहा कि आपका शुक्रिया, अब आप मुझे ये बताओ कि मैं उनके घर की एंट्रेंस को किस तरीके से ढूंढूं। Old beggar turning to point down stage left while poor brother bends to follow the direction in which he is pointing. You follow that path until you come to a large stone and then. तो ओल्ड बैगर क्या करता है, वो स्टेज के लेफ्ट में पुअर ब्रदर को कुछ पॉइंट करके दिखाता है और फिर कहता है कि तुम इस रास्ते पे जाना जब तक कि तुम्हें एक बड़ा सा स्टोन नहीं मिल जाता। सीन टू, अब सेकंड सीन आ गया है। Place the path in the wood. तब कौन सी प्लेस की बात हो रही है, जो जंगल के बीच में रास्ता जा रहा है उस जगह। The story teller strolls to centre stage as before. तो अब स्टोरी टेलर जो है, जो कि कहानी को नरेट कर रहा था, वो स्टेज के बीच में आता है। Story teller, the poor brother found the home of the dwarfs where they live down among the roots of these very trees. Gesturing, they wanted the meat just as the old man said they would, and they offered many fine things in exchange for it. But the poor brother wouldn't trade it unless they gave him the mill. So at last they did. तो स्टोरी टेलर बताता है कि पुअर ब्रदर ने डॉग्स के घर का रास्ता ढूंढ लिया, उनका घर को ढूंढ लिया और वो कहाँ रहते थे, वो रूट्स के, ट्रीज के रूट्स में रहते थे। वहां पर उन्होंने अपना घर बना रखा था और उनको क्या चाहिए था, उन्हें मीट चाहिए था जैसे कि ओल्ड मैन ने बताया था। और उस मीट के बदले उन्होंने पुअर ब्रदर को बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ों का ऑफर किया, लेकिन पुअर ब्रदर तब तक नहीं माना जब तक कि उन्होंने मिल देने के लिए एग्री नहीं कर दिया। तो आखिर में जो डॉग्स थे उन्होंने मीट के बदले उन्हें मिल दे दी। The storyteller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. तो जो स्टोरी टेलर है वो वापस से स्टेज की लेफ्ट साइड में आकर अपना बैठ जाता है फ्लोर पे और फिर कर्टेन्स ऊपर उठ जाते हैं। Old beggar, good good, I see you have it. तो ओल्ड बैगर पुअर ब्रदर से बोलता है कि अच्छी बात है, तुम्हारे को वो मिल गया।
पुअर ब्रदर ग्रिनिंग हैप्पीली, अब पुअर ब्रदर मुस्कुराते हुए, खुशी से मुस्कुराते हुए कहता है, that I have and I am eager to know how it works, for surely this is a magic mill. तो पुअर ब्रदर कहता है कि हाँ अब ये मेरे पास है और मैं बहुत ईगर हूँ, उत्सुक हूँ ये जानने के लिए कि ये किस तरीके से काम करता है, और श्योरली ये एक मैजिक मिल है। तो वो क्या है, एक मैजिक मिल यानी कि एक मैजिकल ग्राइंडर है। Old beggar, it is a magic mill. You have only to ask it for whatever you want and it will grind out your wish. It will keep on grinding until you say, good little mill, I thank you for enough. He shakes his finger under poor brother's nose. Now don't forget those words. Good little mill, I thank you for enough. तो ओल्ड बैगर पुअर ब्रदर को बताता है कि ये एक जादुई मिल है, जादुई ग्राइंडर है और तुम इसे जो भी बोलोगे ये तुम्हारे लिए वो ग्राइंड करके निकाल देगी, वो तुम्हारी विश को पूरा कर देगी, उसे ग्राइंड कर देगी, पीस देगी मतलब। और ये तब तक ग्राइंडर ये चलता रहेगा जब तक कि तुम ये नहीं कह देते क्या, good little mill I thank you for enough, कि ठीक है लिटिल मिल, मैं तुम्हारे को इतने के लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर ओल्ड बैगर उन्हें चेतावनी देता है पुअर ब्रदर को कि इन वर्ड्स को तुम भूलना मत, यानी कि ये जो वर्ड्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो वर्ड क्या थे, good little mill I thank you for enough. Poor brother, you can be sure I won't, and thank you kind sir, this is my lucky day. तो पुअर ब्रदर कहता है कि मैं इन वर्ड्स को नहीं भूलूँगा और आपका शुक्रिया, आज मेरा लकी डे है। He turns and hurries along the way he has come. उसके बाद वो फटाफट से उसी रास्ते चला जाता है जहां से वो आया था। Scene 3, place inside the poor brother's cottage. तब कौन सी जगह की बात हो रही है? पुअर ब्रदर के घर की। Story teller, the poor brother ran home to his wife. He could hardly wait to show her the wonderful mill. Besides, he himself was eager to see what it could do for don't forget. He was very, very hungry. तो स्टोरी टेलर बताता है कि जो पुअर ब्रदर था वो फटाफट से घर अपनी वाइफ के पास भागा, वो उससे वेट नहीं हो पा रहा था क्या कि वो उसे वंडरफुल जो उसे एक अभी मिल मिली है वो अपनी वाइफ को दिखाने के लिए काफ़ी उत्सुक था। और इसके अलावा वो खुद भी काफ़ी इस बात के लिए भी उत्सुक था कि उसे वो चीज़ इस्तेमाल करने के लिए मिले, मिलेगी और वो काफ़ी भूखा भी था। The storyteller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. इसी के साथ स्टोरी टेलर वापस अपनी जगह पर जाके बैठ जाता है ज़मीन पे और तभी कर्टेन जो है वो उठने लगते हैं।
Poor brother rushing in. Look wife, just see what I have here. This is our lucky day. तो पुअर ब्रदर फटाफट से घर में भागता हुआ जाता है और कहता है, देखो वाइफ, मेरे को क्या मिला, मेरे पास क्या है, आज हमारा लकी दिन है। Wife looking around but not leaving her chair. I see nothing but a little hand mill. What has taken you so long? I am cold and hungry. Where is the food you went to get? तो वाइफ जो है वो अपनी चारों तरफ देखने लगती है कि ये किसकी बात कर रहा है, लेकिन और फिर वो अपनी चेयर से नहीं उठती, लेकिन वो अपनी चेयर पर ही बैठी रहती है, वहाँ से नहीं उठती। फिर वो कहती है कि मेरे को यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा सिवाय इस लिटिल हैंड मिल के, और तुम्हारे को इतनी देर कहाँ लग गई, मैं मेरे को बहुत ठंड लग रही है और भूख लग रही है, वो खाना कहाँ है जो तुम लेने गए थे। Poor brother placing the mill on the table. तो पुअर ब्रदर के पास जो मिल थी वो उसे टेबल पर रख देता है और कहता है, it is all here, this is a magic mill, it will grind whatever you want, speak wife, what would you like to eat. तो पुअर ब्रदर कहता है कि जो सारी खाना जो सारा खाना है वो यहीं पर है, ये एक मैजिक मिल है और ये तुम्हारे को जो भी तुम्हारी इच्छा है वो बनाकर दे देगी, वो ग्राइंड करके दे देगी। तो बताओ वाइफ कि तुम क्या खाना चाहती हो। Wife getting slowly out of her chair and approaching the table. I'd like some roast mutton and good white bread. तो वाइफ धीरे से अपनी चेयर पे से उठती है और टेबल की तरफ जाती है। फिर वो कहती है कि मैं थोड़ा सा रोस्ट मटन और वाइट ब्रेड खाना चाहूँगी। Poor brother leaning over the mill, grind mutton and white bread. तो पुअर ब्रदर मिल पर झुक के मिल से कहता है कि मटन और वाइट ब्रेड को ग्राइंड करो। There is a grinding noise. There should be a drawer in the table which the poor brother now opens. The drawer should be facing away from the audience. From the drawer, the poor brother draws a piece of roast meat, pretending it comes from the mill. Next, he lifts out some loaves of white bread. तो क्या आती है, तो कुछ बैकग्राउंड में कुछ ग्राइंडिंग की नॉइज आने लगती है, यानी कि कुछ पिस रहा है इसकी आवाज़ आने लगती है। तभी जो है जो पुअर ब्रदर का रोल कर रहा था वो टेबल की एक ड्रॉवर खोलता है जो कि ऑडियंस नहीं देख सकती, मतलब ऑडियंस से वो ड्रॉवर छुपी हुई है, और वहाँ पर से वो piece of roasted meat, roast meat का एक पीस और साथ ही कुछ वाइट ब्रेड वहाँ से निकालता है।
Poor brother, look at this wife. He holds up the plate of roast meat as the grinding noise continues. And just look at this. He shows her the loaves of white bread. Didn't I say this was our lucky day? तो पुअर ब्रदर कहता है कि ये देखो वाइफ, और वो क्या करता है, एक प्लेट उठाता है जिसमें रोस्ट मीट रखा होता है और पीछे से ग्राइंडिंग की आवाज़ अभी भी आ रही है। वो कहता है कि देखो इसे भी, और फिर वो वाइट ब्रेड भी उसे दिखाता है। तो अब मैंने कहा था ना कि आज हमारा लकी दिन है। Wife overjoyed, husband husband you are right, this is our lucky day, what a fine husband you are. तो वाइफ भी बहुत खुश होकर कहती है कि तुम सही कह रहे हो, आज हमारा लकी डे है और तुम कितने अच्छे हस्बैंड हो। Poor brother loudly over the grinding noise, good little mill, I thank you for enough. The grinding noise stops. तो पुअर ब्रदर फिर ग्राइंडिंग नॉइज से अपनी आवाज़ को तेज करने के लिए जोर से कहता है कि good little mill, I thank you for enough. और इसी के साथ जो ग्राइंडिंग की आवाज़ आ रही थी वो रुक जाती है, बंद हो जाती है। Poor brother and wife look at one another with joy, then they join hands and dance around the table. जो पुअर ब्रदर और उसकी वाइफ थे वो एक दूसरे की तरफ खुशी से देखते हैं, फिर वो हाथ पकड़ के टेबल के चारों तरफ नाचना शुरू कर देते हैं। Scene four, place inside the poor brother's cottage. अब कौन सी जगह की बात हो रही है? पुअर ब्रदर के घर की बात हो रही है। The story teller strolls to centre stage as before, और स्टोरी टेलर इसी के साथ स्टेज के बीच में फिर से आ जाता है। Story teller, Now that they knew how to get all the food they wanted, the poor brother and his wife planned a feast for all the poor people of the town. When the rich brother heard about this, he hurried over the poor brother's house to find out where he had got the money to pay for so much food. तो अब क्या हुआ, अब पुअर ब्रदर को ये पता था कि वो कैसे सबको खाना खिला सकता है, कैसे अपना खाने की विश वो पूरी कर सकता है। तो उसने और उसकी वाइफ ने प्लान किया कि वो एक दावत रखते हैं। किसके लिए? जितने भी शहर के गरीब लोग हैं उन सब के लिए वो दावत रखते हैं। और इसी के बारे में उसके रिच ब्रदर ने सुन लिया। उसके जो अमीर भाई था उसको भी ये बात पता चली कि वो ऐसे दावत रख रहे हैं। तो वो ये सोचने लगा कि इसके पास इतने सारे पैसे आए कहाँ से कि वो इतने सारे खाने की पेमेंट कर सके। तो वो यही देखने के लिए पुअर ब्रदर के घर जा पहुँचा।
The storyteller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. और जो स्टोरी टेलर है वो वापस लेफ़्ट साइड जाकर स्टेज की अपना क्रॉस लेग करके फ्लोर पे बैठ जाता है और जैसे कर्टेन उठने लगते हैं। First visitor popping fruit into his mouth what wonderful strawberries तो पहला विजिटर अपने मुँह में फ्रूट्स डालते हुए कहता है कि ये कितनी अच्छी स्ट्रॉबेरीज हैं। Second visitor smacking his lips taste this roast meat तो सेकंड विजिटर भी अपने मुँह पर हाथ रख के कहता है कि ये रोस्ट मीट को टेस्ट करके देखो। Third visitor smelling and then eating the cheese I have never eaten such delicious cheese third visitor भी चीज़ को स्मेल करके खाते हुए कहता है कि मैंने इससे ज़्यादा टेस्टी मीट टेस्टी चीज़ आज तक नहीं खाया। Fourth visitor wiping her mouth nor I such wonderful cake तो फोर्थ विजिटर भी अपना मुँह पोसते हुए कहती है कि ना ही इतना अच्छा cake. Fifth visitor reaching across the table greedily I must have one of those jelly tarts. Sixth visitor grabbing the plate no you don't they are just enough for me. तो फिफ्थ विजिटर टेबल की दूसरी तरफ़ जाते हुए कहती है कि मुझे वो जेली टार्ट्स भी टेस्ट करने हैं, एक तो मैं खाऊँगा। तो सिक्स विजिटर प्लेट को उठा के कहता है कि नहीं, तुम नहीं खाओगे, ये मेरे लिए ही बहुत काफ़ी हैं, कम है। Wife hurrying over let her have them the mill will grind as many more as we want. तो वाइफ वहाँ पर फटाफट से पहुँचती है किसकी? पुअर ब्रदर की वाइफ और वो कहती है कि उसे वो खाने दो तुम्हें जितना भी चाहिए मिल जो है वो और ग्राइंड कर देगी। First visitor will it grind anything you want even money fifth visitor of course silly didn't you hear them say it is a magic mill तो फ़र्स्ट विजिटर पूछता है, क्या वो सब कुछ वो चीज़ ग्राइंड करेगी जो तुम्हें चाहिए इवन मनी भी? तो फिफ्थ विजिटर कहती है कि ऑफ़ कोर्स क्यों नहीं? तुमने सुना नहीं कि वो एक मैजिक मिल है। First visitor taking poor brother by the arm ask it to grind money enough money for us all तो फ़र्स्ट विजिटर जो है वो पुअर ब्रदर का हाथ पकड़ते हुए कहता है कि उस मिल से बोलो कि वो हमारे लिए मनी को ग्राइंड करे, इतना कि हम सबके लिए वो मनी काफ़ी हो, वो पैसे काफ़ी हो। Poor brother a good idea He starts toward the shelf where the mill is put when there is a loud knock at the door. तो पुअर ब्रदर कहता है कि ये एक अच्छा आइडिया है और वो शेल्फ की तरफ़ जाने लगता है जहाँ पर कि हैंड मिल को रखा गया है। लेकिन तभी क्या होता है, तभी उनके दरवाजे पे काफ़ी ज़ोर से खटखटाने की आवाज़ आती है।
Wife opening the door, why brother, what brings you to our humble house? Come in, come in, you are welcome. तो वाइफ जाकर दरवाज़ा खोलती है और कहती है कि भाई, और आप हमारे घर, आपका हमारे घर में कैसे आना हुआ, आप अंदर आओ, आपका यहाँ पर स्वागत है। Rich brother entering and approaching the table, too astonished to answer her greetings. Visitor step back as he draws near. तो रिच ब्रदर घर के अंदर घुसता है और टेबल की तरफ बढ़ने लगता है, जहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को देखकर उसे समझ नहीं आता कि वो क्या कहे। और तभी उसको आगे बढ़ता हुआ देखकर वहाँ पर जितने भी विजिटर्स होते हैं सब पीछे हट जाते हैं। What is this? How did you come by all this wonderful food? I gave you only meat and bread. तो रिच ब्रदर जो है वो पुअर ब्रदर से पूछता है कि ये सब क्या है, तुम्हारे पास इतना सारा अच्छा अच्छा खाना कैसे है, मैंने तो तुम्हें सिर्फ मीट और ब्रेड दिया था। Poor brother approaching with the mill in his hands. By means of this brother, this is a magic mill, it will grind anything we wish. तो पुअर ब्रदर मिल के साथ अपने रिच ब्रदर के पास जाता है और कहता है कि इसकी मदद से ब्रदर, ये एक मैजिक मिल है और ये हर चीज वो ग्राइंड करेगी जो भी आपकी विश है। Rich brother reaching for the mill, then I must have it, you must let me borrow it, I promise to bring it back. Yes yes, I must have it. He seizes the mill and goes out of the door. I promise to bring it back. He runs out. तो रिच ब्रदर क्या करता है, वो मिल की तरफ बढ़ने लगता है और कहता है कि ये मेरे पास होनी चाहिए, मैं, मैं इसे उधार ले रहा हूँ और मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हारे को इसे वापस कर दूंगा और हाँ ये मेरे पास होनी चाहिए। वो मिल को सीज कर लेता है, अपने पास रख लेता है और फिर डोर से बाहर निकल जाता है और कहता है कि मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं इसे तुम्हें वापस कर दूंगा और वहां से वो भाग जाता है। Poor brother running after him. Stop, stop, there is something you must know. Come back. He stops in the doorway and shakes his head. He must think I want to take the mill from him. Look how fast he is running. तो पुअर ब्रदर उसके पीछे भागता हुआ जाता है रिच ब्रदर के और कहता है कि रुको, एक ऐसी चीज है जो तुम्हें पता होनी चाहिए, वापस आओ। लेकिन उसका जो रिच ब्रदर है वो भागता हुआ चला जाता है। वो दरवाजे पर रुकता है और अपना सर हिलाने लगता है। फिर पुअर ब्रदर कहता है कि उस, मुझे लगता है कि वो यूं सोच रहा है मैं उसे मिल नहीं देना चाहता, देखो वो कितना जोर से भाग रहा है, कितनी तेज भाग रहा है। Wife, let him go, we can get the mill later if he does not bring it back. तो वाइफ कहती है उसे जाने दो, हम मिल को वापस ले लेंगे, अगर वो हमारे को वापस देने नहीं आता है तो हम बाद में उनके पास जाके मिल वापस ले आएंगे।
Poor brother turning to her, you don't understand, he doesn't know how to make the mill stop. Everyone stares from one to the other, shaking their heads. तो पुअर ब्रदर अपनी वाइफ की तरफ मुड़ता है और कहता है कि तुम समझ नहीं रही हो, उसे ये नहीं पता कि मिल को आखिर रोका कैसे जाए। सब एक दूसरे को देखने लगते हैं और फिर अपना सर हिलाने लगते हैं। अब scene five place inside the poor brother's cottage. जो पुअर ब्रदर का घर है यहाँ पर अभी उसी का सीन चल रहा है। The story teller strolls to the centre stage as before. जो स्टोरी टेलर है वो वापस से सेंटर स्टेज आ जाता है, जैसे कि वो बार बार कर रहा था। Story teller striking some chords and chanting. तो स्टोरी टेलर के पास जो गिटार था वो उसको बजाते हुए कुछ गाते हुए आ रहा है। The rich brother took the mill on the run, for he thought that now he'd have some fun. But he couldn't make it stop with pleading or swearing, so he's up to his neck in soap and herring. तो रिच ब्रदर ने क्या करा, स्टोरी टेलर बता रहा है कि रिच ब्रदर जो है वो मिल को लेकर वहां से भागा और उसे लगा कि अब वो इसके साथ कुछ उसको फन एक्टिविटी करेगा, लेकिन वो कुछ भी कर ले वो मिल को रोक नहीं पा रहा था। एक बार मिल ने ग्राइंड करना शुरू करा तो वो मिल को रोक नहीं पा रहा था, चाहे अब वो उससे प्लीड करता रहे या उसे स्वेयर करता रहे, उसे कुछ बुरा भला कहता रहे, और अब वो अपने गले तक सूप से भर चुका था। The storyteller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. इसी के साथ स्टोरी टेलर वापस अपना लेफ्ट साइड पर जाके जमीन पर बैठ जाता है और पर्दे जो हैं वो ऊपर उठने लगते हैं। Rich brother, come, come quickly, it is the mill. It's your miserable mill. How I wish I had never heard of it. You played a trick on me, that's what you did. Now come and release me. तो रिच ब्रदर पुअर ब्रदर से कहता है आके कि चलो मेरे साथ, जल्दी चलो, ये तुम्हारी मिल है, ये तुम्हारी खराब मिल है, और कैसे कि मैं विश करता हूँ कि मेरे को इसके बारे में कभी पता ही ना चलता। तुमने मेरे पे ट्रिक प्ले करी है और तुमने यही किया, अब आओ, अब मेरे साथ चलो और मुझे इससे रिलीज करो। Poor brother rising from his chair, what happened, what did you ask it to grind? Poor brother अपनी चेयर से उठते हुए अपने रिच ब्रदर से पूछता है कि क्या हुआ, तुमने उसे क्या ग्राइंड करने के लिए कहा? Rich brother, soup you fool, seeing all the good food here made me hungry. So as soon as I got home, I asked the mill to grind soup and serve up herring. Now my house is awash in soup, my garden is flooded, and there are herring all over the house. Wife starts laughing at rich brother's talks.
तो रिच ब्रदर क्या कहता है कि मैंने उसे सूप ग्राइंड करने के लिए कहा था और अब क्या हुआ, मैंने यहाँ पर जितना सारा खाना देखा, मुझे भी ये सब देख के भूख लगने लगी। तो मैं जैसे ही घर पहुँचा, मैंने मिल से कहा कि वो मेरे लिए सूप और हेरिंग को ग्राइंड करे और अब मेरा घर जो है वो पूरी तरीके से सूप से भर चुका है। मेरे गार्डन में सूप की बाढ़ आ गई है और हेरिंग हर जगह घर में बिखरी हुई है। ये सब सुन के जो वाइफ है पुअर ब्रदर की वो हंसने लगती है। सीन सिक्स, अब सिक्स सीन की बात हो रही है। Place inside the poor brother's cottage, poor brother के घर की बात हो रही है। The story teller strolls to centre stage as before. जो स्टोरी टेलर है वो वापस से सेंटर स्टेज आ जाता है। Story teller, the next one to hear about the magic mill was a sea captain who traveled back and forth across the ocean, bringing shiploads of salt to his countrymen. He thought it would be a good thing to borrow the mill and make it grind salt. Then he wouldn't have to go sailing for a long time. तो स्टोरी टेलर सेंटर स्टेज आके बताता है कि अब जो दूसरा इंसान था जिसे मैजिक मिल के बारे में पता चला वो कौन था? सी कैप्टन, जो कि काफी दूर ट्रैवल किया करता था। किसके लिए? ताकि वो शिप्स भर भर के वहाँ से सॉल्ट लेके आ सके, नमक लेके आ सके अपने कंट्री मैन के लिए, अपने देश के लोगों के लिए, अपने लोगों के लिए। तो उसने सोचा कि ये कितना अच्छा रहेगा कि अगर मैं जाके मिल को बोरो कर लूँ और उसके ज़रिए मैं सॉल्ट को ग्राइंड करना शुरू कर दूँ, तो मेरे को जो इतने दिनों के लिए बाहर जाना पड़ता है सॉल्ट लाने के लिए, इतनी दूर दूर इतने लंबे लंबे वक्त के लिए जाना पड़ता है, वो अब मुझे नहीं करना पड़ेगा। The storyteller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. तो स्टोरी टेलर इसी के साथ वापस अपनी जगह पर आकर बैठ जाता है लेफ्ट साइड, और इसी के साथ कर्टेन्स ऊपर उठने लगते हैं। Sea captain, as I was saying, if you would let me borrow the mill, I could fill my ship with salt here and sail home instead of having to go to a very distant port each trip. तो सी कैप्टन पुअर ब्रदर से आके कहता है कि जैसे कि मैं कह रहा था कि अगर तुम मुझे ये मिल को बोरो करने दो तो मैं अपनी शिप को इसी के इसके जरिए नमक से भर दूँगा और अपने घर की तरफ चला जाऊँगा, इंस्टेड ऑफ कि मुझे बहुत दूर दूर पोर्ट्स पर जाके हर ट्रिप पर सॉल्ट इकट्ठा करना पड़े। Poor brother, you'd be sure to bring the mill back to me. तो पुअर ब्रदर सी कैप्टन से पूछता है कि तुम श्योर हो कि तुम मेरे पास मेरी मिल को वापस लेकर आओगे? Sea captain, of course I would, I am an honest man. तो सी कैप्टन ने कहा कि हाँ, मैं ऐसा ही करूँगा, मैं एक ईमानदार आदमी हूँ।
Poor brother, very well then, you may borrow the mill. He goes across the room to where the mill was put on the shelf. Here you are, only there is one thing you must remember. तो पुअर ब्रदर कहता है कि ठीक है, तुम मिल को मेरे से लेके जा सकते हो। तो वो जाकर शेल्फ पे से मिल लेकर आता है और सी कैप्टन को दे देता है कि ये लो, लेकिन एक चीज है जो तुम्हें याद रखनी होगी। Sea captain grabbing the mill from the poor brother's hand and not waiting for him to finish his sentence. Don't you worry, I will remember to bring it back, I will remember. तो सी कैप्टन क्या करता है, वो फटाफट से पुअर ब्रदर के हाथ से मिल लेता है और उसे अपनी बात भी कंप्लीट नहीं करने देता और कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं इसे तुम्हारे पास वापस लेके आऊँगा और मैं याद रखूँगा ये चीज। He rushes out of the room as if he were afraid that poor brother might change his mind. और इसी के साथ वो उसके कमरे से बाहर चला जाता है। उसे यूँ लगता है कि कहीं जो पुअर ब्रदर है वो अपना मन ना बल-, बदल रहे और फिर वो उसे मिल देने के लिए इनकार कर दे। उसे इस चीज का डर था, वो फटाफट वहाँ से चला जाता है। Scene seventh, the story teller strolls to centre stage as before. अब फिर से स्टोरी टेलर जो है वो नए सीन के बारे में बताने के लिए स्टेज के बीच में आता है। Story teller, but the sea captain wasn't an honest man. No sooner did he have the mill aboard his ship than he ordered his crew to weigh anchor and set sail for home. And as soon as the ship was underway, he ordered the mill to grind salt. It began to grind and soon all the sacks were full and then the hold began to fill. But the sea captain couldn't make the mill stop grinding. तो अब क्या हुआ, स्टोरी टेलर बताता है कि जो सी कैप्टन था वो एक ईमानदार आदमी नहीं था। तो जैसे ही वो मिल लेकर शिप पे पहुँचा, उनने शिप पर चढ़ा, उसने अपनी क्रू को ऑर्डर किया कि जो एंकर है जिसकी वजह से शिप रुकी रहती है उसे ऊपर खींच लो और होम की तरफ, घर की तरफ शिप को बढ़ा दो। और इसी के साथ क्या करा, जैसे ही जो शिप थी उसने चलना शुरू करा, उसने मिल को ऑर्डर करा कि तुम मेरे लिए सॉल्ट ग्राइंड करो, तुम मेरे लिए नमक को ग्राइंड करना शुरू करो। तो अब मिल तो चलने लगी, उसने नमक ग्राइंड करना शुरू करा और जल्दी ही जितने भी सारी बोरियाँ थी नमक की वो सब भर गईं। अब इसके बाद परेशानी होना शुरू हुआ जब मिल रुक नहीं रही थी और सी कैप्टन को समझ नहीं आ रहा था कि वो इस मिल को कैसे रोके, किस तरीके से इसकी, इसको ग्राइंड करना बंद करे। The story teller returns to the left side of the stage and sits cross-legged on the floor as the curtain rises. इसी के साथ स्टोरी टेलर वापस से लेफ़्ट साइड जाकर स्टेज की बैठ जाता है और पर्दे ऊपर उठते हैं। सीन एट्थ अब eighth scene place the deck of a sailing ship place कौन सी है? डेक है किसका? सेलिंग शिप का। डेक मतलब जो प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर लोग काम करते रहते हैं। The story teller strolls to centre stage as before जो स्टोरी टेलर है, वो सेंटर स्टेज आता है। The sailor appears at right as the sea captain comes running into centre stage from left. तो क्या होता है, जो सेलर है वो right side of the stage खड़ा हुआ है, तभी जो सी कैप्टन है वो लेफ़्ट साइड से भागता हुआ सेलर के पास आता है। Sea captain man on the boats the ship is filling with salt it will sink it is sinking we shall be drowned they all go running off right as the तो सी कैप्टन आके बोलता है कि बोट पर जाओ, कि मतलब जितने भी आदमी हैं सब बोट्स की तरफ़ जाओ, जो ये पूरा जहाज़ है ये सॉल्ट से भरता जा रहा है और ये डूब जाएगा, ये डूब रहा है और हम सब इसी के साथ डूब जाएँगे। तो सब लोग भागने लगते हैं इधर उधर। कर्टेन फॉल्स और जब सब लोग भाग रहे होते हैं उसी के साथ जो कर्टेन्स हैं वो नीचे गिर जाते हैं। The story teller strolls to centre stage as before तो जो स्टोरी टेलर है वो स्टेज के बीच में आकर कहता है story teller the ship did sink to the bottom of the sea and the mill kept grinding as busy as could be. It has kept on grinding with never a halt and that is the reason why the sea is salt. तो स्टोरी टेलर बताता है कि जो शिप थी वो डूब गई। मतलब समुद्र के तल में वो डूब गई, लेकिन जो मिल थी वो क्या, वो अभी भी बिज़ी है क्या करने में? ग्राइंड करने में। वो भी बिना रुके। It has kept on grinding with never a halt never a halt मतलब कि बिना किसी रुकावट के। And that is the reason why the sea is salt और यही रीजन है जिसकी वजह से जो समुद्र है वो सॉल्टी है, उसका पानी सॉल्टी है। अब हम कुछ न्यू वर्ड्स पढ़ेंगे जो हमने चैप्टर में पढ़े। स्ट्रोल मतलब walks in a leisurely way rags यानी कि पुराने फटे कपड़े। बिसीच यानी कि बैग मॉर्सल यानी कि छोटे पीसेस खाने के। काउस यानी कि बहुत गुस्से में। ड्रॉज यानी कि आगे बढ़ना। ड्रॉप्स यानी कि जो छोटे साइज़ के पर्सन्स होते हैं, जिन्हें हम बौना कहते हैं हिंदी में। हैंडमिल अ ग्राइंडर फीस्ट यानी कि खाने की दावत।
सीजेस यानी कि किसी चीज को पकड़ लेना। Chords group of notes in music. Chords कहते हैं जब आप म्यूजिक में कुछ नोट्स लगाना शुरू करते हो। अवॉश यानी कि पूरी तरीके से लिक्विड से भरा हुआ। अबोर्ड यानी कि अवे फ्रॉम नेटिव लैंड, जो तुम्हारी नेटिव लैंड से उससे दूर। एंकर एक हैवी मेटल वेट होता है जिसकी वजह से शिप इधर उधर मूव ना करे तो उसे हम नीचे डाल दिया जाता है शिप पे। Hold a cavity in the lower part of a ship for cargo storage room. Deck यानी कि वो प्लेटफॉर्म शिप का जो कि फ्लोर की तरह यूज होता है। हॉल्ट यानी कि स्टॉप। अब हम कुछ क्वेश्चन आंसर्स करेंगे जो हमारे को चैप्टर में गिवन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? Darken the correct option in the OMR sheet. हमें यहाँ पे ओएमआर शीट दी है और हमें सही ऑप्शन को क्या करना है? डार्क करना है। The present chapter is based on a dash folk tale. तो ये जो हमने चैप्टर पढ़ा ये कहाँ की फोक टेल पे बेस्ड है? नॉर्वेगन। सही ऑप्शन क्या हो गया? C. Next, the story begins at the house of the dash brother. तो जो स्टोरी है वो किसके घर पे शुरू होती है? रिच ब्रदर के घर पे। तो सही ऑप्शन क्या हुआ? Option A. Next, an old dash came to the poor brother's cottage. Poor brother के कॉटेज पर कौन आया? एक ओल्ड बेगर। तो सही ऑप्शन क्या हुआ? Option C. Next, the doves love to eat. जो बौने थे उनको क्या खाना पसंद था? मीट। तो सही ऑप्शन क्या हो गया? D. Next, the sea captain was, जो सी कैप्टन था वो कैसा इंसान था? वो डिसऑनेस्ट था, यानी कि वो ईमानदार नहीं था। सही आंसर क्या हो गया? बी, यानी कि डिसऑनेस्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? फिल इन दी ब्लैंक्स, यानी कि खाली जगहों को हमें फिल करना है। The rich brother gave the poor brother two dash and a slice of roast. तो रिच ब्रदर ने पुअर ब्रदर को क्या दिया? दो क्या दिए थे? लोफ्स, ब्रेड के लोफ्स दिए थे और साथ ही रोस्ट का स्लाइस दिया था, रोस्ट मीट का। Next, the poor brother gave the dash of bread to the old beggar. Poor brother ने ओल्ड बेगर को क्या दिया? Loaves of bread.
Next, the old beggar told the dash the way to the dwarfs. तो ओल्ड बैगर ने क्या बताया किसे, र-, मतलब किसे ड्वार्फ्स तक का रास्ता बताया पुअर ब्रदर को। तो told the poor brother the way to the dwarfs. The poor brother could hardly wait to show his wife the poor brother क्या कर रहा था? He could hardly wait, क्या दिखाना चाहता था वो अपनी वाइफ को जल्द से जल्द जो उसके पास मैजिक मिल है। His wife the magic mill. The rich brother dash the mill and goes out the door. जो रिच ब्रदर है वो क्या करता है, वो मिल को सीज कर लेता है और दरवाजे से बाहर निकल जाता है। तो क्या करता है वो, seize. The rich brother seizes the mill and goes out the door. Next question आपसे क्या कह रहा है, ट्रू और फॉल्स, कि सही या गलत हमें बताना है। The poor brother went to the rich brother to beg some food for the fourth time. तो जो पुअर ब्रदर है वो रिच ब्रदर के पास चौथी बार गया था खाने को मांगने के लिए। यस, तो ये क्या हो गया, true. Next, the dwarfs live down among the roots of the trees. जो ड्वार्फ्स थे वो ट्रीज के रूट्स के साथ नीचे रहा करते थे। यस, तो ये क्या हो गया, true. The mill stops with good little mill stop now. तो मिल जो थी वो good little mill stop now कहकर रुक जाती थी, नहीं, तो ये क्या हो गया, फॉल्स। क्या कहना पड़ता था, good little mill I thank you for enough. The poor brother invited the poor of the village on a feast after getting the magic mill. तो पुअर ब्रदर ने अपने गाँव के सब गरीब लोगों को एक फीस्ट पर बुलाया था, इनवाइट किया था जब उसके पास मैजिक मिल आ गई थी। यस, तो ये क्या हो गया, ट्रू। अब आगे के क्वेश्चंस आप लोग खुद करेंगे ताकि आप चैप्टर को और अच्छे से समझ सको। हमारा ये चैप्टर यहीं पे खत्म होता है। उम्मीद है आप लोगों को चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम अपना नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।